असम से Meghalaya, Cherapunji Sohra और दौकी की खोज, एक यात्रा वीडियो डॉक्यूमेंट्री। नमस्कार मित्रों, हम फिर से आपके साथ हैं और इस बार हम एक नई यात्रा के साथ हैं। हम आपको ले जाएंगे असम के करीमगंज से Meghalaya के सुंदर सोहरा और दौकी क्षेत्र में। हम अपनी यात्रा का आगाज सोहरा से कर रहे हैं, जिसे अपनी अपनीपन और प्राकृतिक सौंदर्य के लिए जाना जाता है। यहाँ के वन्य जीवों और अनूठे प्राकृतिक रूप ने हमें आकर्षित किया है। यह जगह पूरी दुनिया में अपने दृश्यों के लिए प्रसिद्ध है। हमने यहाँ के बाजारों में भी एक दौर लिया है और यहाँ के स्थानीय खाद्य और शॉपिंग का मजा लिया है। अब हम अपनी यात्रा को जारी रखेंगे और दौकी की ओर बढ़ेंगे, जो Meghalaya के खूबसूरत झीलों में से एक है। Meghalaya टूर बादलों का आशियान। Meghalaya भारत के उत्तर पूर्वी भाग में स्थित बादलों का आशियान के रूप में जाना जाने वाला एक प्राकृतिक सौंदर्य, सांस्कृतिक धरोहर और शांति की एक अद्वितीय चित्रकला प्रस्तुत करता है। इस पूर्वी हिमालय के किनारे बसे इस मोहक राज्य में प्राकृतिक सौंदर्य के प्रेमियों, साहसी खोजने वालों और सांस्कृतिक प्रेमियों के लिए एक स्वर्ग है। यहाँ हम जानेंगे कि Meghalaya को यात्रियों के लिए एक अनिवार्य दर्शनीय बनाने वाले क्या है। वन। हरित मंजिर। Meghalaya अपनी हरियाली, झूलते पहाड़ों और पितृशील दृश्यों के लिए प्रसिद्ध है। राज्य की अधिक वर्षा इसे प्राकृतिक खूबसूरती का स्वर्ग बनाती है, जिसके बीच में शांति का आवास होता है। टू। Cherapunji और मौसिनरम। ये दो स्थल Meghalaya में विश्व स्तर पर प्रसिद्ध हैं, क्योंकि यहाँ वार्षिक वर्षा की सबसे अधिक मात्रा गिरती है। Cherapunji के लिए लिविंग रूट ब्रिजेस भी प्रसिद्ध हैं, जो प्राकृतिक और मानवों के बीच संवाद की सरलता का साक्षात्कार कराते हैं। Three. Living root bridges. Meghalaya के लिविंग रूट ब्रिजेस अनूठे और आकर्षक हैं। ये स्थानीय खासी और जैंटिया जातियों द्वारा रबर के पेड़ों की जड़ों का उपयोग करके बनाए गए हैं। ये केवल कार्यक्षेत्रित नहीं है, बल्कि ये एक प्राकृतिक यात्रा के अद्वितीय उदाहरण भी हैं। फोर। गुफा प्रशासन। Meghalaya में गुफा प्रशासन आदर्श है। यहाँ के गहरी गुफाएं और प्राकृतिक गुफा प्रशासन भी एक अनूठे अनुभव का साधन करते हैं, जो वेंचर प्रेमियों के लिए आकर्षण से भरपूर है। Meghalaya एक सर्वोत्तम प्राकृतिक सौंदर्य, प्राचीन सांस्कृतिक धरोहर और प्राकृतिक जीवन का लाभ उठाने के लिए एक अद्वितीय और रमणीय स्थल है। यहाँ की बेहद आकर्षक दर्शनियों का आनंद लेने के लिए यह एक आकर्षक पर्यटन स्थल है, जो आपको अपनी यात्रा के लिए प्रेरित करेगा। तो हो मेरे प्यारे दोस्तों, आज इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में, जहां आपको हम दिखाएंगे Meghalaya के दूसरी ओर टूरिस्ट प्लेस, जहां पहुंच के हमने बहुत मजा किया और आपको भी मजा आएगा जरूर। दोस्तों, यह वीडियो आप लोगों के लिए मैंने बनाया, बदले में आपसे कुछ नहीं, बस एक लाइक और एक शेयर और एक प्यारा सा कमेंट दे दीजिए।
बस आपकी यही प्रतिदान मेरे लिए बहुत उम्मीद बढ़ाएगा अगला वीडियो बनाने में। अगला वीडियो आने तक तंदुरुस्त रहिए, स्वस्थ रहिए, मुस्कुराते रहिए और अपना जिंदगी का मजा लीजिए और हमारे चैनल को subscribe करिए। धन्यवाद।